नमस्कार, मैं हूं मुस्कान अजमानी और आप देख रहे हैं हमारी खास पेशकश Nagar Sangram. तो निकाय चुनाव की तारीखें जैसे जैसे नजदीक आ रही है, सभी पार्टी और पार्टी के प्रत्याशी साम, दाम, दंड और भेद हर एक रणनीति को अपनाकर जीत की दावेदारी करते हुए दिखाई दे रहे हैं। लगातार तमाम पार्टियों के प्रत्याशी लोगों के बीच पहुंच रहे हैं और ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ समय बिता रहे हैं ताकि जितना ज्यादा जनाधार हो सके वो उनकी पार्टी और उनको मिल सके। यही वजह है कि अब लगातार जो तमाम पार्टी के प्रत्याशी हैं वो लोगों के बीच पहुंच रहे हैं और लोगों के साथ समय बिता रहे हैं। फिर चाहे वो महिलाएं हो, चाहे वो बच्चे हो और चाहे वो बुजुर्ग ही क्यों ना हो, हर एक जो पार्टी के प्रत्याशी है वो सभी वर्गों को साधने का प्रयास भी करते हुए नजर आ रहे हैं। तो ऐसे में सपा पार्षद प्रत्याशी ऐनुद्दीन अहमद जो कि सपा से प्रत्याशी घोषित किए गए हैं और ऐशबाग वार्ड से सपा ने उन पर दाव खेला है, वो हमारे साथ जुड़े हैं। सबसे पहले तो ऐनुद्दीन अहमद जी, मैं आपका प्राइम टीवी पे बहुत बहुत स्वागत करूंगी।
बहुत बहुत शुक्रिया।
ठीक है ऐनुद्दीन, ऐनुद्दीन जी, निकाय चुनाव की तारीखें अब काफी नजदीक है और आप ज्यादातर लोगों के बीच मौजूद रहे होंगे या अब लोगों के बीच जाकर जनाधार मांगने का प्रयास कर रहे होंगे, तो ऐसे में आपके बड़े मुद्दे क्या है जो आप जनता के बीच लेकर पहुंच रहे हैं?
हम मैडम, हमारे क्षेत्र के जो सबसे बड़े मुद्दे हैं वो है गंदगी ज़्यादा है, और इस क्षेत्र में सबसे ज़्यादा गंदगी इसलिए है कि इस क्षेत्र में करीब 50-60 साल हो गए क्षेत्र को बने हुए, यहाँ सीवर है ही नहीं।
हम्म।
और करीब तकरीबन 20 साल से जो है, पहले 10 साल जो है कांग्रेस रही है, उसके बाद 10 साल से बीजेपी है, लेकिन क्षेत्र का विकास या कोई जो है काम नहीं हुआ।
हम्म। ठीक है ऐनुद्दीन जी, लेकिन अगर आपको ज...
अब जिस क्षेत्र में भी जाते हैं,
जी जी बताइए,
जिस क्षेत्र में भी हम जाते हैं उस क्षेत्र की जनता जो है अपार मतलब इतना समर्थन दे रही है कि सिर्फ इसी वजह से।
ठीक है ऐनुद्दीन जी, जिस तरीके से आपने बोला कि आप लोगों के बीच जाते हैं और लोगों के बीच ज्यादा से ज्यादा समय बिताने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन अभी आपने बताया कि आपके वार्ड में कोई भी विकास का काम नहीं हुआ है, तो ऐसे में जनता का जनाधार किस हद तक आपको मिलता हुआ नजर आ रहा है?
बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा समर्थन हमें मिल रहा है जनता का।
ठीक है, जनता का समर्थन मिल रहा है तो क्या महिलाओं का भी अपूर्ण समर्थन आपके साथ है?
पूरा पूरा महिलाओं का समर्थन है।
ठीक है, आपने बोला कि आपकी प्राथमिकता रहेगी कि जो गंदगी और जो कूड़े का ढेर आपके वार्ड में लगातार लगता रहा है और उससे निजात नहीं मिल पा रहा है, सीवर नहीं है, लेकिन ऐसे में आप महिलाओं के लिए क्या करेंगे?
देखिए, जिस तरीके से जो है हमारे अपने क्षेत्र में गंदगी है, यहाँ तक कि जहाँ पे मेरा एक कार्यालय है वहाँ पे भी जिस बरसात होती है वहाँ पे भी पानी भर जाता है।
जी, लेकिन इसमें महिलाओं के लिए आप क्या कुछ करेंगे? क्या महिलाओं के सुरक्षा का मुद्दा आप उठाएंगे? क्योंकि महिला सुरक्षा आज भी एक अहम मुद्दा बनता है हर एक चुनाव में।
नहीं नहीं, महिलाओं के लिए जो है जो भी हमसे बन पड़ेगा वो हम करेंगे
ठीक है, एंड जी
और जितना ज़्यादा हमसे हो सकेगा महिलाओं के लिए करेंगे।
ठीक है, ऐनुद्दीन जी, लगातार आप इस वार्ड में कहीं ना कहीं पले बड़े होंगे, आपने हर इस वार्ड की अगर विकास हुआ है तो उसकी भी तस्वीरें देखी होंगी और अगर विकास नहीं हुआ है तो उसकी भी तस्वीरें आपने बखूबी देखी होंगी। अब आपके क्षेत्र का विकास नहीं हुआ है, इसके लिए सबसे ज्यादा जिम्मेदार आप किसे मानते हैं?
इसके लिए सबसे ज़्यादा अगर किसी को जिम्मेदार मानते हैं तो बीजेपी को, भाजपा को, जो इससे पहले जो हमारे पार्षद रहे हैं उनको जिम्मेदार मानते हैं।
ठीक है, ऐनुद्दीन जी, इस बार आप चुनावी मैदान में उतरे हैं।
उन्हीं ने हमारे अपने ऐशबाग वार्ड में कोई काम नहीं किया।
जी जी बिल्कुल। ऐनुद्दीन जी, जिस तरीके से आपने बोला है कि आपके वार्ड में जो पार्षद थे भाजपा के, उनके द्वारा कोई काम नहीं किया गया और अब निकाय चुनाव का जो समय है वो काफी नजदीक है, तो क्या आपको लगता है कि इस बार आपके और भाजपा के बीच जो है वो कांटे की टक्कर होगी या फिर जनता का पूर्ण समर्थन सिर्फ आपके ही साथ है?
ऐशबाग वार्ड में एक ऐतिहासिक जीत हुई, भाजपा दूर दूर तक उसका पता नहीं, जनता इतनी नाराज है कि भाजपा को पसंद ही नहीं करती,
जी ठीक है, ऐनुद्दीन जी, अब आप पार्षदी का चुनाव लड़े।
क्योंकि जहां भी हम जाते हैं,
जी जी ऐनुद्दीन जी बताइए।
हम जहां भी जिस क्षेत्र में भी जाते हैं कि वहां भाजपा को मतलब लोग रुकने ही नहीं देते हैं।
ठीक है। ऐैनुद्दीन जी, आपने बोला कि आप जिस भी वार्ड में जाते हैं वहां पर लोग भाजपा को रुकने नहीं देते क्योंकि भाजपा ने आ, काम नहीं किया, भाजपा ने विकास नहीं किया। ऐसे में अगर आप चुनाव जीतते हैं तो वो प्रमुख काम कौन से होंगे जो आप अपने वार्ड में कराएंगे? पांच प्रमुख काम।
सबसे पहले जो है रोड बनवाने का काम करेंगे, जो बिल्कुल जैसे भाजपा सरकार कहती है कि गड्ढा मुक्त, कोई गड्ढा मुक्त नहीं है।
जी।
और दूसरा नाली वगैरह जो इतनी गंदगी है उसको सही कराएंगे। और सबसे बड़ी प्राथमिकता जो है सीवर लाइन डलवाने की है। मेरी कोशिश यही होगी जो है ऐशबाग वार्ड में सीवर लाइन ज़रूर पड़े।
ठीक है, और अन्य काम आप कौन से कराएंगे इसके अलावा?
इसके अलावा जैसे हमारे क्षेत्र में जो पार्क वगैरह बिल्कुल है जहाँ बच्चे ना खेल सकते हैं ना कुछ, कोई पार्क है ही नहीं ऐशबाग में सही। और कुछ पार्कें तो ऐसी हैं जो पाँच पाँच बार जो है बोर्ड तो लगे उसके, मतलब उद्घाटन के बोर्ड हैं, लेकिन वहाँ कोई काम नहीं, ऐसी ही पड़ी हुई है। कोई झूले वगैरह बच्चों के लिए कुछ भी नहीं है।
हम्म।
और रही शिक्षा की बात, ऐशबाग वार्ड में कोई भी सरकारी स्कूल आप देख लीजिए कहीं है ही नहीं।
हम्म। ठीक है। ऐैनुद्दीन, जब इस बार आप पार्षदी का चुनाव लड़ने जा रहे हैं, लेकिन हम चाहेंगे कि आप अपने राजनीतिक करियर की, राजनीतिक करियर पर भी एक बार प्रकाश डालते हुए हमारे जनता को बताएं कि आपका राजनीतिक करियर क्या रहा है।
देखिए, तकरीबन पंद्रह से बीस साल हो गए हमें समाजवादी में। पहले तो मैं बहुत छोटा कार्यकर्ता था क्षेत्रीय, और आज हम जो है मध्य विधानसभा के अध्यक्ष हैं। और हमारे जो है राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय अखिलेश यादव जी ने उसी के मेरी मेहनत को देखते हुए हमको टिकट दिया है और उनकी उम्मीदों पर हम खरा उतरेंगे और इंशाअल्लाह हम जीत के आएंगे।
ठीक है। ऐैनुद्दीन जी, ये माना जाता है कि जो युवा होते हैं वो देश के विकास की सीढ़ी होते हैं और जाहिर सी बात है कि आपका भी ऐसा वार्ड है जहां पर युवा भी होंगे, बच्चे भी होंगे, महिलाएं भी होंगी और बुजुर्ग भी होंगे, तो ऐसे में युवाओं के लिए आपकी क्या कुछ रणनीति है?
देखिए, हमारी रणनीति ये है कि युवाओं के लिए जो है अच्छे, मतलब एक तो जो है स्कूल वगैरह जैसे हैं वो होना चाहिए अच्छे। कोई हमारे ऐशबाग वार्ड में जो है कोई भी मतलब कॉलेज है ही नहीं।
हम्म। कॉलेज के कॉलेज नहीं है, और क्या-क्या काम आप युवाओं के लिए करेंगे?
युवाओं के लिए जो है जिस तरीके से जो युवाओं का होना चाहिए, जैसे खेल का मैदान है, व्यायाम की जगह है, इस तरीके के युवाओं के लिए जो है करा करा जाएगा।
ठीक है, आपने बोला कि 15 साल से आप सपा के एक सक्रिय सदस्य रहे हैं जो लगातार सपा के साथ हमेशा डटा रहा है, तो आखिर सपा की ऐसी कौन सी बात आपको रास आ गई कि आप 20 साल से लगातार एक ही पार्टी में यूँ ही निरंतर बरकरार हैं?
देखिए, उसका नेतृत्व हमारे पहले हमारे नेताजी थे, स्वर्गीय नेताजी मुलायम सिंह यादव जी, उनके नेतृत्व में हम काम करते थे। अब जो है राष्ट्रीय अध्यक्ष हमारे जो है अखिलेश यादव जी, उनके नेतृत्व में हम काम करते हैं, क्योंकि उनका नेतृत्व ही ऐसा है कि हो सकता है आने वाले दिनों में वो प्रधानमंत्री भी होंगे, क्योंकि सारा विपक्ष उनके ऊपर जो भरोसा कर रहा है।
ठीक है, ऐनुद्दीन जी, जब आप राजनीति में आए तो क्या आपने बचपन से ये सोचा था कि आपको राजनीति करते हुए लोगों की मदद करनी है, या फिर आपने किसी को देखा और किसी ने आप पर इतना प्रभाव डाला कि फिर आपने सोचा कि आप राजनीति में जाएँगे?
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं जो है, ये तो हमारे अपने बचपन से था कि जो है लोगों की मदद करना, और आज भी जो है हम लोगों की मदद, अभी कोरोना काल में भी जो है हमने बहुत लोगों की मदद करी है।
ठीक है, ऐनुद्दीन जी, अभी आपने जिक्र किया कि कोरोना काल में, जी बिल्कुल, ऐनुद्दीन जी, अभी आपने जिक्र किया कि आपने कोरोना काल में लोगों की बहुत मदद की है, तो हमारे दर्शकों तक आप वो भी पहुंचाए कि आखिर कोरोना काल में आप किस तरीके से लोगों के काम आए जब दुकानें बंद थी और व्यवस्थाएँ दुरुस्त नहीं थी।
सैनिटाइजर वगैरह है, राशन वगैरह है, हमने बहुत बताया अपने क्षेत्र में। अरे कोरोना काल के अंदर जो है कुछ ऐसे थे जहाँ जो है लॉकडाउन लगा होता, जहाँ लोग जा नहीं सकते थे, वहाँ जितना भी हमसे मदद हो सका वो हमने किया है।
ठीक है, ऐनुद्दीन जी, आप अपनी राजनीति में आने का श्रेय पूरा किसको देते हैं?
अपने राजनीति में आने का श्रेय पूरा जो है माननीय मुलायम सिंह यादव जी को देते हैं, जो हम लोग के बीच में नहीं है।
जी।
और उसके बाद में जो है हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी हैं, उनको इसका श्रेय देते हैं, उनकी नीतियों को इनका श्रेय देते हैं।
ठीक है, ऐनुद्दीन अहमद जी, अभी आपने स्वर्गीय मुलायम सिंह यादव को पूरा श्रेय दिया अपनी राजनीति में आने का, लेकिन उनकी कोई ऐसी बात जो आज तक आपको ध्यान है?
उनकी एक ऐसी चीज़ है, अगर वो हज़ारों आदमी अगर खड़े हों, वो कार्यकर्ताओं को पहचानते थे
हम्म।
तो सबसे अच्छी बात उनकी ये लगती थी। अगर वो कभी जो गुस्सा भी जाते थे, दोबारा फिर बुलाते थे और पीठ थपथपाते थे जो है, वो चीज़ें ऐसी हैं जो भूलने वाली नहीं है।
ठीक है। ऐनुद्दीन जी, अब निकाय चुनाव काफी नजदीक है क्योंकि 4 मई को यहाँ पर वोट डाले जाएंगे और अक्सर जनता जो है वो ये सोचती है कि अभी भी जो हमारी राजनीति है वो ढर्रे पर चल रही है, ऐसा जनता को लगता है कि प्रत्याशी जीत जाएगा फिर उनके बीच नहीं आएगा। तो आप लोगों का जो लोगों जो लोग ये सोचते हैं उसको किस तरीके से बदलने का काम कर रहे हैं?
देखिए, जनता हमारे साथ में है और जहाँ भी हम जाते हैं और जनता पूरा पूरा भरोसा करती है।
हम्म।
और अब के जो ये चुनाव है, इसमें जो कोई भी एक मतलब एक तरफा ये चुनाव है, मतलब कोई भी इसमें टक्कर पे नहीं है कि जो है हमको जो उसको बता सके।
ठीक है, अभी आपने जिक्र किया कि कोई भी टक्कर में नहीं है आपके, यानी सपा के टक्कर में कोई नहीं है, तो क्या कहा जाए कि इस बार आपके वार्ड में जो सपा की साइकिल है वो रफ्तार पकड़ेगी?
बहुत तेजी से रफ्तार पकड़ेगी
ठीक है,
और ऐतिहासिक जीत होगी जो है समाजवादी की।
यानी इस बार 2023 के निकाय चुनाव में आपकी पार्टी की ऐतिहासिक जीत होगी, ऐसा आपको लगता है?
जी हाँ, ऐतिहासिक जीत हो, कम से सत्तर से अस्सी जो है हमारे पार्षद होंगे और मेयर भी हमारा होगा।
अभी आपने जिक्र किया ऐनुद्दीन जी कि मेयर आपका होगा, लेकिन अगर मेयर सीट की बात करें तो इस सीट पर तकरीबन 27 से 28 साल तक भाजपा का कब्जा रहा है, तो क्या कहीं ना कहीं आपकी पार्टी के लिए बड़ी चुनौती बनकर साबित हो सकता है या बड़ी चुनौती बन सकता है ये सपा के लिए?
इस नहीं, कोई चुनौती नहीं, कहीं से कोई चुनौती नहीं, किसी तरह की कोई चुनौती नहीं आपके लिए, कि जनता बहुत नाराज है। बीस मतलब पच्चीस साल से मेयर उनका है, इन्हीं ने मेयर ने कोई काम नहीं किया लखनऊ के अंदर।
हम्म।
आप पूरा मतलब पूरा लखनऊ देख सकती हैं कि मेयर के उससे क्या काम हुआ, कोई काम नहीं हुआ।
ठीक है ऐनुद्दीन अहमद जी, अब चुनाव की तारीखें काफी नजदीक है, 4 मई को पहले चरण में लखनऊ में वोट डाले जाएंगे, तो ऐसे में आप जनता से क्या अपील करेंगे?
जनता से अपील यही करेंगे, जितने भी जो है जो लोग जीतने वाले हैं उनको जो है जिताएं, समाजवादी को वोट दें और पार्षदों को ज़्यादा से ज़्यादा उससे जिताएं। और आने वाले दिनों में जन ये जितने भी पार्षद हैं जनता के उस पर खरे उतरेंगे।
ठीक है, अब आप प्राइम टीवी के माध्यम से क्या कुछ संदेश देना चाहेंगे?
प्राइम जी के माध्यम से ये संदेश देना चाहेंगे कि ऐशबाग वार्ड में हमको जीता है, उनसे उससे जो है बस यही मेरा संदेश है।
बिल्कुल, धन्यवाद एनुअल ऐनुद्दीन अहमद जी हमारे साथ जुड़ते हुए और तमाम अपने जो वादे हैं वो दर्शकों तक पहुंचाने के लिए कि अगर आप चुनाव जीतते हैं तो आप क्या कुछ करेंगे। तो अभी आपने सुना सपा प्रत्याशी ऐनुद्दीन अहमद जी हमारे साथ मौजूद थे, जिन्होंने कहा कि अगर जनता का विश्वास उन्हें मिलता है और अगर जनता उन पर भरोसा जताती है तो वो हर वक्त, हर समय और हर एक घड़ी में जनता के बीच मौजूद रहेंगे, जनता का साथ देते हुए नजर आएंगे। क्योंकि लखनऊ में निकाय चुनाव की तारीख जो है वो चार को है, यानी कि चार मई को लखनऊ की जनता अपने मताधिकार का इस्तेमाल करेगी। तो ऐसे में जो तमाम प्रत्याशी हैं वो अब लोगों से समर्थन मांग रहे हैं। इसी बीच हमारे साथ सपा पार्षद के प्रत्याशी ऐनुद्दीन अहमद जी मौजूद थे, जिन्होंने साफ तौर पर कहा कि अगर जनता उन पर भरोसा जताती है तो वो हमेशा जनता के साथ खड़े रहेंगे। हर एक अच्छे और बुरे वक्त, वक्त चाहे जैसा भी हो, वो हर एक वक्त में अपने वार्ड के लोगों के बीच मौजूद रहेंगे। तो Nagar Sangram की हमारी आज की खास पेशकश में फिलहाल के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए Prime TV.